है हलो दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त और आप देख रहे हैं इंडियन वरकाउट चैनल आज हमने देखिए फ्लिप काट से फ्लिप काट के हम प्लस में बने फ्लिप काट प्लस से अमने यह बिग मसल्स का रो एंड वे प्रोटीन प्रोटीन क्या फ्लिप ख़तम उगया ता जैकि मैंने आपको बताया था क्या इसमें हमने प्रोटीन मंगाया था जिसमें इसको हम खूल रहे हैं और आपको बताएंगे कैसा है इसके बाद हमारी वीडियो आएगी इसमें हम आपको जो पिछले जो हमारे प्रोटीन हमने मंगा हैं उनका ट्री रुवियो देंगे आप जरूर देखिए का हमारी चैनल पर यह देखिए इस पैकेजिंग में आपने वे देखिए आकेजिंग काफी हैं आपक बहता है ने मिली ए होती है और 945 कुछ आहले मैं लेपा जो की कुछ 48 G इसमें जो है यहां पर आप देख पाएंगे यह देख सकते हैं 25 ग्राम प्रोटियन है 30 ग्राम 33 ग्राम का स्कूप है तो है तो इसको हम आपके सामने ँबॉक्स करने जा रहा है यह देखिए packaging काफी बहता है बहुत अच्छी packaging है देखा जाए तो इसको आप ऐसे खोलेंगे और फिर कुछ इस तरीके से इसको खोलेंगे ये और देखिए इसके अंदर भी एक polythene है अला ये polythene आपके काम करने के लिए भी यूज किया सकती है इसी भी काम में आप इसको इसको इस्तिमाल में ले सकते है और इसके अंदर एक और पाले थे नहीं है तो packaging तो बहुत ही बढ़िया है दोस्तों अब इसको हम टेस्ट और करेंगे मैंने पहले से ही शेकर भरके रखा हुआ है इसको हम इसको टेस्ट करेंगे ये इसका स्कूब है 33 ग्राम का देख सकते हूँ बहुत दिन होगा है हम लोग को प्रोटीन लिए हुए ये ज्यादे दिन नहीं चलेगा दस दिन जलेगा दस से पंदर दिन हम दूनों लोगों को में और मेरे भाई को देखते हैं इसको टेस्ट करके कि कैसा है देखिए ये भी पैक है अंदर बहुत ही अच्छी तरीके सी प्रोटीन जो आया है मझे लगता है कि ये काफी अच्छी पैकेजिंग है सबसे अच्छी पैकेजिंग है अभी तक जो भी हमने कितने भी मगाए है उनमें तो इसको हम जो है नहीं से कट करने आले हैं इसको पूरी तरीके से नहीं खराब करूँगा मैं क्योंकि बारिस का स जल्दी से खराब हो सकता है हमारा वेब प्रोटीन को कट करेंगे इतना कट करना है कि इसमें स्कूप घुजाए और क्या इसके अंदर स्कूप चला जाएगा और हमारा काम हो जाएगा ये हमारा राय स्कूप और ये शेकर है जो कि मैंने पहले से भरके रखा हुआ है आप देख सकते हैं इसमें हम दालेंगे दो स्कूप बसे तो दो स्कूप भी कमी है देखा जाए तो क्योंकि हमें तीन चार दी हो चुके हैं उमने अभी तक लिया नहीं है ये कम है मैं लगबक तीन स्कूप डालू दो जो की लगबक 20 स्कूप के बराबर हमको मिलता है तो 30-30 ग्राम मिनिमम हमको मिल दाएगा ऐसा है ये देखें इसकी मिक्सिबिलिटी वगेर हम देखें के कलर तो देखा जाए तो दोस्तों फ्रेंड्स बहुत ही बढ़ी है कलर में कोई दिक्कत नहीं ये देखो पैकेज अच्छा है कलर भी देखा जाया तो टेक्शर भी अच्छा है तस को मिक्सटे करके में और मिरा युपी एंगे दो दो गलास लग बग हमने इसमें पानी मिला है तो ये सेकर हमनेह में इसकी वीदियो डेली ही है आप चाहिए तो देख सकते हैं हमआरे चैल पर बहत ही इजी देखे है रोवे है 25 ग्राम में, 33 ग्राम में, तो क्यासा निकलता है, एक बार इसको हम टेस्ट करके अजिमा के देखते हैं, अगर अच्छा निकलेगा तो बिल्कुल इसी को मगाया जाएगा, गोल्ड अला अच्छा नहीं लगा था इसमें फ्लेवर्स थे, चॉकलेट मगाय नहीं, बहुत जादे फैन नहीं है, देखिए, थोड़ा सा अनमिक्स वहा है, बाकी फैन नहीं है, जो में लास्ट प्रोटीन थे, इसमें फैन नहीं है, मिक्सिबिलिटी थोड़ी सी लो है या ऐसा हो सकते है कि मैंने कम मिलाया है, इसलिए यह देख सकते हैं, ठीक है, प्रोटीन थे, इसके पहले प्रोटीन थे वो इतने ठीक नहीं थे, दोस्तों इसको हम टेस्ट करेंगे, और इसके बाद, नेक्स्ट आने वाले जस्से, 15 दिन में इसका ट्री रूप व्यू देंगे, एक दू दिन में हमारे जो पिछले प्रोटीन है, मैटल का और मसल असा झाले ए, बःबाएं